सूपर फूड मोरेंगा पॉटर के इस्तेमाल करने के चार आसान तरीके पहला तरीका सिर्फ पानी में घोल लें एक चम्मच को और इसको आप पी सकते हैं दिन में एक बार या तो ब्रेकफास्ट और लंच इसके बीच या तो लंच और डिनर के बीच में यह मोरेंगा पॉटर जो हमने मिक्स किया है पानी में यह उतना टेस्टी नहीं होता है इसलिए हम जाते हैं अपने दूसरे तरीके पर यह है आदा नीवू को आप इसमें स्क्वीज कर दीजिए सारा रस निकालके मिक्स कर लीजिए और इसको पी लीजिए यह पहले तरीके से बेटर है तीसरा मेथट है दही के साथ दही लीजिए उसमें आप मोरेंगा पॉटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए तोड़ा सा है इसमें आप नमग डालिए, जीरा पौड़र डालिए और आप इसको दही के जरए खा सकते हैं चौथा और मेरा फिविड़िट तरीका है चांच लीज्ये, उसमें एक चमच मुरेंगा पौड़र को मिक्स कर लीज्ये इसी में आप डालिए थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा जीरा पॉडर और ये पेट के लिए बहुत अच्छा है एक ही प्रॉब्लम है कि आप जब घोलेंगे तो आपको मुरेंगा पॉडर को अच्छी तरह से मिक्स करना पड़ेगा और इसके लिए आपको हो सकता है मुरेंगा पॉडर को इस ग्लास के अगेंस्ट ऐसे दबा दबा के घोलना पड़े